Hi friends, welcome back to my channel Priya food. आज हम बनाएंगे बाज़ार जैसी टूटी फ्रूटी घर में, वो भी कैसे बनाना है बहुत ही सिंपल तरीके से, और वो भी ऐसी चीज़ से हम बनाएंगे जिसे आप हमेशा ही फेंक देते हैं, वो है तरबूज यानी वाटरमेलन के छिलके। और इससे टूटी फ्रूटी बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं और देखिए इसको हम कैसे बनाते हैं, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो ये देखिए, ये हमने तरबूज के छिलके लिए हुए हैं और अब इसको हम छीलेंगे और इसका ये जो ग्रीन वाला पार्ट है इसको भी निकाल देते हैं और जो रेड वाला पार्ट बीच-बीच में थोड़ा सा रह गया है इसे भी हमें कट करके अलग कर देना है। तो ये देखिए, हमने एक छिलनी ली हुई है। छिलनी की सहायता से हम इसके जो ग्रीन वाले छिलके हैं इसके छिलके को हम हटा देते हैं। और तरबूज का जो है छिलका आप अक्सर फेंक देते होंगे, लेकिन ये इसका बहुत ही अच्छा सा यूज़ करके आप टूटी फ्रूटी बना सकते हो। ये खाने में देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए, आप चाहें तो आप इसको चाकू की हेल्प से भी इसका छिलका हटा सकते हैं। और ये जो रेड वाला पार्ट है इसको भी हम अलग कर देंगे, बिल्कुल भी ये नहीं होना चाहिए वरना ये बहुत ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए, इसी तरह सारे छिलकों को हमने अच्छे से छील लिया है, मतलब इसका ग्रीन वाला जो पार्ट है उसको हटा दिया है। और ये इसको पतला पतला कट कर लेंगे। तो इसका साइज़ हमें बहुत बड़ा या बहुत छोटा नहीं रखना है। Market में जैसे टूटी फ्रूटी का साइज़ होता है बस वैसे ही रखें, थोड़ा सा बड़ा रखें, बहुत ज़्यादा छोटा नहीं रखना है क्योंकि हमें इसे बॉयल भी करना है और जब बॉयल करेंगे तो ये थोड़ा सा और छोटा हो जाता है। तो गर्मियों में तरबूज तो सभी के यहाँ आते ही होंगे, तो तरबूज के छिलके का ये बहुत ही अच्छा सा आप बना सकते हो। तो ये देखिए, सारे छिलकों को हमने अच्छे से कट कर लिया है और इनको अच्छे से हम वॉश कर लेते हैं, फिर हम इसे बॉयल करेंगे। इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे, फिर इसको हम बॉयल करेंगे। तो ये अब इसको चलिए हम बॉयल करते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसको बॉयल करते समय बहुत ज़्यादा टाइम हमें नहीं लगता है, सिर्फ पाँच से सात मिनट ही हमें इसे बॉयल करना है। तो गैस का फ्लेम आप हाई कर सकते हो। ये देखिए, बीच बीच में हम इसका गैस का फ्लेम धीमा भी कर दे रहे हैं। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ पाँच से सात मिनट हमें इसे बॉयल करना होगा। ये देखिए, सात मिनट हो चुके हैं। अब हमने उधर गैस बंद कर दिया है और इधर हम चीनी डालते हैं। तो ये देखिए, हमने एक कटोरी चीनी ली थी, उसके लिए हम दो कटोरी इसमें पानी डालेंगे। तो इसका मेज़रमेंट आप ऐसे ही करें, अगर आपने एक कटोरी चीनी ली है तो दो कटोरी इसमें पानी डालें। और पानी डालने के बाद अब इसमें हमने ये जो बॉयल किए हुए छिलके थे इसको ऐड कर देते हैं। तो बस इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ी देरी से हम और पकाते हैं, मेरे मुश्किल से पाँच मिनट, पाँच मिनट से ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है ताकि जितना भी चीनी का जो सीरा है वो अच्छे से इसमें ऐड हो जाए। तो ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छे से इसमें पक भी चुके हैं, बॉयल पहले से हो चुके थे। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं एक कटोरी में। तो मेरे पास चार तरह के फूड कलर हैं, यानी मतलब चार कलर के फूड कलर हैं, तो इसीलिए हमने इसको चार कटोरी में निकाला है। आपके पास अगर और ज़्यादा फूड कलर हो तो इसको अलग-अलग करके आप निकाल सकते हो। तो चलिए अब इसमें हम ऐड करते हैं ये ग्रीन कलर।
तो ये देखने में तो बहुत ही अच्छे लगते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसको घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हो और इसको आप आइसक्रीम अगर घर में बनाते हो, आइसक्रीम में ऐड कर सकते हो, केक बनाते हो, केक में भी ऐड कर सकते हैं आप। ये देखिए मेरे पास येलो कलर था, green colour, yellow colour, orange colour, red colour, ये चार मेरे पास कलर थे। तो हमने ये सारे कलर को अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं देखने में ही बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए हम आपको पास से दिखा रहे हैं। अगर आपके पास ज़्यादा कलर नहीं हो तो आप एक कलर से भी बना सकते हो। मेरे पास कलर थे तो इसलिए हमने ऐड कर दिया इसमें। तो अब हम एक प्लेट लेते हैं, एक प्लेट या एक ट्रे आप ले लो, उसमें फॉइल पेपर को अच्छे से लगा लेंगे। फिर हम इसे सारा इसका जो सीरा है उसको अच्छे से छान के और जितना भी ये टूटी फ्रूटी हमने बनाई है इसको इसमें फैला देते हैं। और फैलाने के बाद इसे हमें धूप में रखना होगा। हाँ, जब भी आप इसको बनाएं तो धूप बहुत अच्छी होनी चाहिए। धूप में आप इसको चार से पाँच घंटे के लिए रख दें ताकि ये बहुत ही अच्छे से सूख जाए। फिर आप इसको वन मंथ के लिए बहुत ही अच्छे से स्टोर करके आप रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो ये देखिए इसको अच्छे से हमने ट्रे में लगा लिया है। तो चलिए अब इसको हम धूप में फैला देते हैं। पास से देखिए आप, आपको हम पास से दिखा रहे हैं। ये देखिए इसको हमने छत पे फैला दिया था, ये बहुत अच्छे से सूख चुके हैं। तो देखिए धूप से ले आए हैं इसको हम और ये बहुत ही अच्छे से सूख चुके हैं। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और आपको हम पास से दिखाते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। तो ये देखिए हम आपको प्लेट में इसको निकालते हैं। ये चार तरह की टूटी फ्रूटी हमारी बन चुकी है, देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो आप इसको बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसको घर में आसानी से बना सकते हैं। तो जब भी आपको केक बनाना हो या आइसक्रीम बनाना हो आप उस उसमें इसको ऐड कर सकते हैं। ये देखिए ये सूख जाने के बाद बहुत ही अच्छी लगती है, बिल्कुल Market जैसी टूटी फ्रूटी लगती है, कुछ भी इसमें अलग इसमें अलग नहीं है और बिल्कुल Market जैसी हमारी ये टूटी फ्रूटी बिल्कुल बन के रेडी हो चुकी है।